दोस्तों ऐसा कई बार होता है कि हमें कोई प्लेस्टोर से कोई बड़ी एप या फिर अपडेट डाउनलोड करना होता है लेकिन आमारे पास उतना इंटरनेट नहीं होता जैसे कि अब भी बात करें तो जैसे कि मैं दिखाता हूँ आपको कि अगर मुझे मान लिजे कि आपको पबजी अपडेट करना है पबजी की कोई अपडेट आ गई ओके तो नॉमली जो अपडेट होती है वो करी काफी लाट साइज होती है जैसे कि आप देख सकते हैं 1.6 GB की अपडेट है पबजी की तो अगर आपके पास उतना ज्यादा मॉबल डेटा नही है तो आपको अपडेट करना मुश्किल हो जाता है क्योंकि क्योंकि प्ले स्टोर में पास फंक्शनालिटी नहीं है तो अगर आप एक बार डाउनलोड करने के लिए स्टार्ट कर देंगे तो पिर आप उसे पास नहीं कर सकते हैं लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊ कलाँगा कि कैसे आप पडेजर उसे फंक्शनालिटे ऐक्रस सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले प्ले स्टोर में चुंकि पाउस फंक्शनलिटी नहीं है तो हम प्ले स्टोर एप यूज नहीं करेंगे सबसे पहले आपको इंटरनेट ब्राउजर ओपन करना है और आपको डालोड करना है एपिके प्योर एप तो आप टाइप किजी एपिके प्योर एपिके तो फिर्स जो रिजल्ट मिलेगा आप उसको उपन करना है फिर आपको क्लिक करना है डाउनलोड एपिके इस एप को डाउनलोड होने देते हैं 11MB का एप है छोटा सा लेकिन ये आपको मदद करेगा बड़े लाच फाइल से प्ले स्टोर डाउनलोड को पाउस और रेज्यूम करने में आप देख सकते हैं कि एप डाउनलोड हो चुका है तो हम डाउनलोड सेक्षिन में जाकर इस पर टैप कर देते हैं एपिके पर फिर इन्स्टॉल आपको शायद इंस्टॉल फॉम अन्नौन सोर्सस को शायद ऑप्शन अनेबल करना पड़ सकता है जैसे कि आप देख सकते हैं कि एपिके प्यूर आप डाउनलोड हो चुका है तो हम आप एपिके एप ओपन होने के बाद आप जैसे दे सकते हैं आपको यहाँ पे मीट आप पे क्लिक करना है उसके बाद ओपन आप मैनेजमेंट जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी एप्स के अपडेट्स अविलेबल हैं उनकी लिस्ट दी गई है अगर आपको PUBG Mobile अपडेट करना है तो क्लिक ऑण अपडेट धन टाप कंटीन्यू अपडेट पो प्रक्लिक होने के बाद PUBG Mobile डाउनलोड होना स्टार्ठ हो जाएगा अगर आपको पाउस करना है डाउनलोड तो यहाँ पे ऊपन download tab then tap on pause अगर आपको फिर से continue करना है resume करना है update click on continue then again on continue तो जो update है वो फिर से restart continue हो जाएगा resume हो जाएगा वहीं से अगर आपको कोई नई game या app download करना है let's say for example pubg light तो मैं आपको दिखाता हूँ आप कैसे download और resume कर सकते हैं तो आपको यहाँ पे main screen में जाना है फिर home screen से type pubg फिर आपको pubg light दिख जाएगा तो आपको install पे tap करना है tap continue जैसे के आप देख सकते हैं pubg light download होना start हो गया है अगर आपको यह पाउस करना है update या फिर download तो go to main screen tap on me then open app management यहाँ पे आपको download tap open करना है यहाँ पे आप pubg mobile light resume और पाउस कर सकते हैं अगर आप continue पे resume करना है तो फिर continue पे click करना है जैसे के हम जानते हैं के play store में by default कोई resume और पाउस पाउस और resume का option नहीं है इसलिए हम यह pkpure app से कोई भी update या फिर download resume और पाउस कर सकते हैं इस वीडियो के लिए बस इतना ही ऐसे ही cool android tips के लिए इस चैनल को subscribe करना ना भूलें झाल के इसाओ कर सकते हैं झाल Central करता है झाल